नमस्कार दोस्तों, मैं Jaiprakash Silaich आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज हम कुछ क्वेश्चन सोल्व करेंगे। हमारा पहला क्वेश्चन है tan inverse one plus cos inverse minus half plus sine inverse minus half की वैल्यू प्राप्त करनी है। तो हम प्रीवियस LECTURE में पढ़ चुके हैं कि टेन इनवर्स वन की वैल्यू पाई बाई फोर होती है, साथ ही साथ cos inverse minus half plus sine inverse minus half दोनों में जो ये वैल्यू है इक्वल है, माइनस हाफ माइनस हाफ है, इसलिए इसकी वैल्यू पाई बाई टू लिख सकते हैं। Since cos inverse x plus sin inverse x equals to pi by 2. अगर sin inverse x plus cos inverse को ऐड करेंगे तो उसकी वैल्यू पाई बाई टू होती है और x के प्रत्येक जो डोमेन की प्रत्येक वैल्यू के लिए सही होती है। और हमें बताया कि sin inverse और cos inverse x का जो डोमेन है, जो हमारा प्रांत है, वो होता है माइनस वन से वन। तो ये वैल्यू माइनस हाफ है, इसलिए इसकी वैल्यू माइनस वन से वन के बीच में लाई करती है, तो ये वैल्यू हमारी पाई बाई टू लिख सकते हैं। Pi by four plus pi by two, अगर आप इसे सोल्व करोगे तो आ जाएगा थ्री पाई बाई फोर। आप इसे ऐसे नहीं सोल्व करना चाहो तो आप जनरल मेथड से भी सोल्व कर सकते हो। इसे आप लिखोगे टेन इनवर्स वन की वैल्यू रखिए tan pi by four plus cos inverse, अगर माइनस इनपुट हो कोस में तो pi minus cos inverse half, और अगर साइन में नेगेटिव इनपुट है तो माइनस बाहर आ जाता है तो साइन इनवर्स हाफ। इसे सोल्व करेंगे तो टेन इनवर्स और tan cancel, pi by four plus pi minus cos inverse की वैल्यू हाफ होती है, कोस की वैल्यू हाफ होती है सिक्सटी डिग्री पे, cos pi by three minus sine inverse, sine की वैल्यू हाफ होती है थर्टी डिग्री पे, साइन पाई बाई सिक्स। इसे सोल्व करेंगे तो pi by four plus pi minus pi by three minus pi by six, ये होता है सिक्सटी डिग्री, ये थर्टी डिग्री, टोटल नाइन्टी डिग्री होता है। अगर आप वैसे सोल्व नहीं करना चाहो तो एलसीएम लेके भी सोल्व कर सकते हो, वरना मैं हमारी जो मेंटली कैलकुलेशन होनी चाहिए pi minus pi by two यानी पाई बाई टू और pi by two plus pi by four यानी थ्री पाई बाई फोर। और आप ऐसे नहीं कर पाते हो तो आप एलसीएम लो, तो एलसीएम लोगे तो आप इसको लिखा, इसको ट्वेल्व एलसीएम लिया तो three pi plus twelve pi minus four pi minus two pi, यह हो गया नाइन पाई अपॉन ट्वेल्व, और इसे सोल्व किया तो ये हो गया थ्री पाई अपॉन फोर, ये आंसर।
इसी टाइप से हमारा दूसरा क्वेश्चन है, उसमें हमें प्राप्त करना है cos inverse plus two sine inverse half की वैल्यू प्राप्त करनी है। तो जो cos inverse half plus sine inverse half है वो मैंने अलग कर दिया और एक साइन इनवर्स अलग कर दिया। ये इसलिए किया ताकि मैं ये फॉर्मूला काम में ले सकूँ कि cos inverse x plus sine inverse x value pi by two होती है। तो यही चीज़ मैंने दोबारा काम में ली है। यहाँ पे हमारी जो दोनों वैल्यू थी वो इक्वल थी और माइनस हाफ के बराबर थी। यहाँ पे भी दोनों वैल्यू इक्वल हैं लेकिन दोनों वैल्यू प्लस हाफ के इक्वल है। तो माइनस वन से वन के बीच में कोई भी वैल्यू हो उसके लिए इन दोनों का सम हमेशा पाई बाई टू प्राप्त होता है, लेकिन ये दोनों वैल्यू इक्वल होनी चाहिए। तो इसकी वैल्यू मैंने लिखी pi by two plus sine inverse half, pi by two plus sine inverse, sine की वैल्यू हाफ होती है थर्टी डिग्री यानी पाई बाई सिक्स पे, इसे मैंने लिखा pi by two plus pi by six, और इसे आप लिख सकते हो एलसीएम लेके, अगर मैं सिक्स एलसीएम लूँ तो ये हो गया थ्री पाई प्लस पाई, तो ये हो गया फोर पाई बाई सिक्स, और इसे लिख सकते हैं टू पाई बाई थ्री। आप ऐसे नहीं करना चाहो तो आप यहाँ से इसको हाफ की वैल्यू यहाँ दोनों जगह रख के वैसे भी सोल्व कर सकते हैं। तो आप किस प्रकार करोगे, कोस इनवर्स हाफ है तो मैंने लिखा कोस इनवर्स हाफ होता है सिक्सटी डिग्री पे, पाई बाई थ्री पे, टू साइन इनवर्स, साइन की वैल्यू हाफ होती है थर्टी डिग्री पे, पाई बाई सिक्स पे, तो sine pi by six, cos inverse cos cancel तो पाई बाई थ्री, यहाँ पे two into pi by six, इसे और सोल्व किया तो pi by three plus pi by three और pi by three plus pi by three two pi by three. तो आप इसी क्वेश्चन को इस प्रकार बिना फॉर्मूले का यूज लेके भी सोल्व कर सकते हो। क्वेश्चन है tan inverse root three minus sec inverse minus two की वैल्यू प्राप्त बतानी है, इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है। तो क्वेश्चन है tan inverse root three minus sec inverse minus two, इसे अगर मैं सोल्व करता हूँ तो ये हो गया टेन इनवर्स, टेन की वैल्यू रूट थ्री सिक्सटी डिग्री पे होती है, पाई बाई थ्री पे होती है, और सेक इनवर्स से अगर नेगेटिव इनपुट हो तो हम फॉर्मूला काम में लेंगे pi minus sec inverse two, tan inverse और टेन कैंसिल, तो ये हो जाएगा pi by three minus pi, ये माइनस अंदर जाएगा तो प्लस सेक इनवर्स टू, इसे मैंने लिखा pi by three minus pi plus sec inverse की अगर वैल्यू नहीं पता हो कि सेक की वैल्यू कब टू होती है तो इसे कोस इनवर्स में चेंज कर लेंगे तो ये हो जाएगा cos inverse one by two. और अगर आपको पता है तो आप इसकी वैल्यू डायरेक्ट भी लिख सकते हो कि इसकी वैल्यू सिक्सटी डिग्री पे टू होती है यानी पाई बाई थ्री पे।
तो pi by three minus pi plus cos inverse cos pi by three, cos inverse और कोस कैंसिल, तो pi by three minus pi plus pi by three, three LCM आ जाएगा। सोल्व करेंगे तो इसकी वैल्यू आ जाएगी माइनस पाई बाई थ्री, तो हमारा आंसर हो जाएगा माइनस पाई बाई थ्री।